इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में बताने वाले हैं National Pension Scheme के बारे में। National Pension Scheme में कैंडिडेट को कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, National Pension Scheme में कैंडिडेट को क्या बेनिफिट मिलने वाला है, फुल डिटेल्स देने वाले हैं। CSC ने नोटिफिकेशन जारी किया है National Pension Scheme के रिलेटिव। तो चलिए क्या है CSC का नोटिफिकेशन देख लेते हैं। CSC ने इस नोटिफिकेशन को जारी किया है। National pension scheme through CSC three in one benefits of NPS. National pension scheme में कैंडिडेट को थ्री बेनिफिट मिलने वाला है। पहला है सेव टैक्स, दूसरा है मेक मनी, तीसरा है सिक्योर ओल्ड एज। वैली को CSC पोर्टल से National Pension Scheme में कैंडिडेट को रजिस्ट्रेशन करना है। कैंडिडेट को थ्री बेनिफिट्स मिलने वाला है। National Pension Scheme एक अच्छा सर्विस है, इस सर्विस को ट्रस्ट कर सकते हैं। कैंडिडेट को इस सर्विस में मनी इन्वेस्ट करना है। इस सर्विस में 18 साल से 60 साल तक व्यक्ति को रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इस सर्विस में पर मंथ आपको मनी डिपॉजिट करना पड़ेगा। 500 से स्टार्ट है। इसके बीच आप जितना चाहे आप जमा कर सकते हैं। National Pension Scheme में अगर रजिस्ट्रेशन करते हैं और मनी इन्वेस्ट करते हैं तो जब कैंडिडेट 60 साल से ज़्यादा हो जाएगा तो कैंडिडेट को 60 साल के बाद 60% विड्रॉल कर सकते हैं और 40% पेंशन की तरह मिलेगा। पर मंथ आपको पेंशन मिलेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और CSC के पोर्टल से National Pension Scheme में कैंडिडेट को कैसे रजिस्ट्रेशन करना है बताने वाले हैं। CSC पोर्टल को लॉगिन करना है, National Pension Scheme सर्विस को सर्च करना है, सर्च बार में क्लिक करना है, National Pension Scheme सर्विस को टाइप करना है, NPS टाइप किए, सर्विस आ गया है। National Pension Scheme, इस सर्विस को ओपन करना है। National pension scheme service CSC से कनेक्ट हो गया है। इस सर्विस में पहले वैली को रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। मैं ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर चुका हूँ। आई बटन में मिल जाएगा वैली National Pension Scheme में रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। इस सर्विस में तीन ऑप्शन है, customer registration, additional contribution, pension calculator. Pension calculator करके एक बार दिखा देते हैं। कैलकुलेटर योर पेंशन, इसमें क्लिक करना है। कैलकुलेटर पेज में आ चुके हैं। इसमें पहले डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, इसमें क्लिक करना है। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, इसमें क्लिक करना है। ईयर सेलेक्ट करना है, मंथ सेलेक्ट करना है, डेट सेलेक्ट करना है। अगर आप पर मंथ 1000 डिपॉजिट करेंगे तो टोटल इन्वेस्ट होगा आपका 60 साल में 2,28,000 और आपका टोटल क्रॉपस हो जाएगा 6,81,650 रुपया। उसके बाद आपको 60 साल के बाद 60% रिटर्न मिलने वाला है चार लाख आठ हज़ार नौ सौ नब्बे रुपया और आपको पर मंथ पेंशन मिलेगा एक हज़ार आठ सौ अठारह रुपया। इन्वेस्ट में आप बढ़ा सकते हैं, एक हज़ार के जगह दो हज़ार कर सकते हैं, पाँच हज़ार कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से डिपॉजिट कर सकते हैं National Pension Scheme में। National Pension Scheme में कैंडिडेट को रजिस्ट्रेशन करने के लिए कस्टमर रजिस्ट्रेशन में क्लिक करना है। कस्टमर रजिस्ट्रेशन करने के लिए तीन ऑप्शन है। पहला है हेल्पेड बाय डीएम, दूसरा है हेल्पेड बाय सोसाइटी, तीसरा है सेल्फ रजिस्ट्रेशन। अगर भेली खुद का रजिस्ट्रेशन करेंगे तो सेल्फ रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर भेली कस्टमर का रजिस्ट्रेशन करेंगे तो पहला वाला ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, हेल्पेड बाय डीएम। इस सर्विस से कस्टमर को रजिस्ट्रेशन करना है, इसमें क्लिक करना है। सेलेक्ट डीएम, इसमें क्लिक करना है। आपका एरिया का डीएम को सिलेक्ट करना है। डीएम सेलेक्ट करने के बाद कस्टमर का पैन नंबर फिल करना है और सबमिट करना है। चलिए एक मेनू दिखा देते हैं कैंडिडेट को कैसे रजिस्ट्रेशन करना है और भेली को कितना कमीशन मिलने वाला है। National Pension Scheme सर्विस का मेनू देख लेना है। इस सर्विस में सारा कुछ दिया हुआ है। इस सर्विस में भेली कैसे रजिस्ट्रेशन करना है और कैंडिडेट को कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, दोनों के बारे में डिटेल्स दिया हुआ है। पहले CSC पोर्टल को लॉगिन करना है, उसके बाद इस सर्विस को सर्च करना है। भेली रजिस्ट्रेशन फॉर्म में आ चुके हैं। भेली name, भेली mobile number, भेली alternate mobile number, भेली email ID, भेली स्टेट, भेली डिस्ट्रिक्ट, इन सबको सेलेक्ट करके सबमिट करना है। थ्री स्टेप में आ चुके हैं। कैंडिडेट को रजिस्ट्रेशन करने के लिए कस्टमर रजिस्ट्रेशन में क्लिक करना है। फोर स्टेप में आ चुके हैं। कैंडिडेट को रजिस्ट्रेशन करने के लिए हेल्पेड बाय डीएम सेलेक्ट करना है। आपका एरिया में जो भी डीएम है उस डीएम को सेलेक्ट करना है और कैंडिडेट का पैन नंबर फिल करना है और सबमिट करना है। फाइव स्टेप में आ चुके हैं। पैन कार्ड टाइप सेलेक्ट करना है, इंडिविजुअल, कंट्री सेलेक्ट करना है, इंडिया, आधार सेलेक्ट करना है, अकाउंट टाइप सेलेक्ट करना है, टीयर वन, इस कैप्चा को एंटर कैप्चा में फिल करना है और कंटिन्यू करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। छः स्टेप में आ चुके हैं। कैंडिडेट का टाइटल सेलेक्ट करना है, first name, middle name, last name, gender select करना है, मोबाइल नंबर फिल करना है, ईमेल आईडी फिल करना है, डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, एड्रेस फिल करना है, कंट्री सेलेक्ट करना है, फादर फर्स्ट नेम फिल करना है, फादर मिडिल नेम फिल करना है, फादर लास्ट नेम फिल करना है, मदर नेम फिल करना है, पेरेंट का पैन नंबर फिल करना है, मैरिड स्टेटस सेलेक्ट करना है, married and married, enrolment ID fill करना है और कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद इस तरह का पॉपअप आएगा, इसमें भी कंटिन्यू करना है। स्टेप सात में आ चुके हैं। नॉमिनी डिटेल्स फिल करना है, I agree tick mark लगाना है और कंटिन्यू करना है। एट स्टेप में आ चुके हैं। नॉमिनी डिटेल्स फिल करना है और सेव करना है। नॉमिनी सेव करने के बाद नाइन स्टेप में आ चुके हैं। कैंडिडेट का फोटोग्राफ अपलोड करना है, सिग्नेचर अपलोड करना है, कैंसिल चेकबुक पासबुक अपलोड करना है, आइडेंटिटी प्रूफ अपलोड करना है, एड्रेस प्रूफ अपलोड करना है, I agree में टिक मार्क लगाना है और कंटिन्यू करना है। टेन स्टेप में आ चुके हैं, इसमें टिक मार्क लगाना है और वेरीफाई करना है। वेरीफाई क्लिक करने के बाद मोबाइल नंबर फिल करने का ऑप्शन खुलेगा। मोबाइल नंबर को फिल करना है, ईमेल आईडी फिल करना है, इसमें टिक मार्क लगाना है और वेरीफाई ओटीपी में क्लिक करना है। इलेवन स्टेप में आ चुके हैं। टीयर वन अमाउंट सेलेक्ट करना है, पाँच सौ है, आप इसमें बढ़ा सकते हैं, बढ़ा के कंफर्म करना है और मेक पेमेंट में क्लिक करना है। CSC वॉलेट से पेमेंट करना है। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। आपका CSC वॉलेट से कटने वाला है दो सौ उनसठ रुपया छः पैसा। प्रिंट आउट करके रिसीव को कस्टमर को देना है। कस्टमर के जीमेल आईडी में इस सर्विस का कार्ड रिसीव हो जाएगा। इसी तरह National Pension Scheme में कैंडिडेट को रजिस्ट्रेशन करना है। National Pension Scheme service का इतना ही डिटेल्स दे पाएँ। I am sure video की जानकारी अच्छा लगा होगा। Thanks for watching. आप अगर मेरे चैनल में न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि जब भी CSC में न्यू अपडेट आए आप तक पहले पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।